नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। बाजार में रिकवरी आते हुए दिख रही है, इंडेक्स लेवल पे तो अच्छी खासी रिकवरी हुई है। नीचे से देखूं तो अगर पर्टिकुलरली बैंक निफ्टी की बात की जाए तो नीचे से 500 पॉइंट से ज्यादा रिकवर कर गया है। अभी भी ऊपर से देखूं तो 300 पॉइंट नीचे खड़ा है, लेकिन नीचे से 500 पॉइंट ऊपर खड़ा है और लग ऐसा रहा है कि ये ना ऊपर की तरफ जाने के लिए बेसब्र हो रहा है। और इसमें सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन आज एक एक्सेप्शनल स्टॉक का है, वो है HDFC bank. इस शेयर की बात की जाए तो हर एक बंदा इस स्टॉक को लेकर पॉजिटिव है और ये शेयर हर एक बंदे को गलत ठहराता है। इस शेयर में कंटिन्यू गिरावट ही चलती रहती है। मैंने अभी आप सभी के आप सभी के साथ Instagram पे भी रील पोस्ट करी थी दो या तीन दिन पहले, जहां मैंने दो स्टॉक सजेस्ट करे थे, रेट कट हो सकते हैं उसके चलते बैंकिंग क्षेत्र में आईसीआईसीआई और HDFC। और यूट्यूब पे तो कंटिन्यू बनाता ही रहता हूं। और आज इस स्टॉक में मूव अच्छा खासा आता हुआ दिख रहा है और इस स्टॉक को मैंने बहुत बार डिस्कस किया है, आप लोगों के पास ऊपर के लेवल से भी हो सकता है होगा। ये शेयर जब से मर्जर की खबर आई है, दो साल हो गए, ये शेयर चला नहीं है, लेकिन वैल्यूएशन इतने सस्ते हो गए हैं कि हर एक व्यक्ति के मुंह में लालच आ जाता है ऐसे देखकर कि भैया इसमें तो खरीद लो, खोने के लिए है ही क्या, बट शेयर नहीं चलता है। अभी चौदह सौ साठ रुपए पे ट्रेड कर रहा है, दो परसेंट ऊपर है और ऐसा लग रहा है कि अभी और ऊपर जाने के लिए तैयार है। ये फ्रेश डे हाई लगाने के लिए तैयार है। 1464 का कैश मार्केट में हाई है, 1460 पे ट्रेड कर रहा है। किसी भी वक्त फ्रेश डे हाई लगा सकता है और यही आज निफ्टी, बैंक निफ्टी सबको एकमात्र सहारा देता हुआ दिख रहा है। अगर आप निफ्टी के भी टॉप गेनर्स की लिस्ट देखोगे तो उसमें ये टॉप पे मिलेगा और निफ्टी में टॉप पॉइंट कंट्रीब्यूशन के मामले में देखोगे कि सबसे ज्यादा तेजी के लिए कौन आपको आगे बढ़ा रहा है तो वो भी HDFC bank की दिखेगा, क्योंकि पहले तो HDFC bank का वेटेज निफ्टी में हाईएस्ट लेवल पे है कहीं ना कहीं <clears throat> बैंक, बैंकिंग क्षेत्र में, और HDFC bank आज निफ्टी में टॉप गेनर भी है, तो डबल पॉजिटिव हो गया HDFC bank के लिए। तो यही निफ्टी को आज सहारा देता हुआ दिख रहा है। लेकिन सवाल ये है क्या यहां से तेजी बनेगी? देखिए लग तो ऐसा रहा है कि सेकंड हाफ बाजार के लिए अच्छा रहना चाहिए, यानी कि अब जो यहां से बाजार चलेगा। निफ्टी अभी बाईस तीन सौ अस्सी ट्रेड कर रहा है, अब चार सौ निकाल, देखिए मार्केट ब्रेथ देखो, थोड़ी देर पहले दो हजार जो आपके एनएससी पे स्टॉक्स हैं वो नेगेटिव थे, अभी उन्नीस सौ हैं, तो स्टॉक्स थोड़ा सा ऊपर आ रहे हैं, तो फिर डेफिनेटली इंडेक्स ऊपर आएगी। इंटरेस्टिंगली स्मॉल कैप इंडेक्स जो दो परसेंट से ज्यादा नीचे था अभी one point seven five percent नीचे है, यानी पौने दो परसेंट, यानी कि एक चौथाई परसेंट की रिकवरी है। तो ये सारी चीजें देखने के बाद ऐसा लग रहा है कि बाजार शायद रिकवर कर जाए, कोशिश हो रही है। स्टॉक्स भी मतलब आंखों के सामने दो दो तीन तीन परसेंट बढ़ रहे हैं, लालच आ रहा है कि हाँ जी खरीद लिया जाए, आपके साथ भी डिस्कस कर दिया जाए, बट अभी मैं कंट्रोल ही कर रहा हूँ, अभी नहीं कह रहा, आप सभी के साथ भी कोई डिस्कशन नहीं कर रहा हूँ, बट डेफिनेटली कुछ लगेगा कि हाँ इंटरेस्टिंग है। फॉर एन एग्जाम्पल मैंने इससे प्रीवियस वीडियो में दस स्टॉक डिस्कस करे थे जो क्रैश थे, उनमें एक जी जेनसोल इंजीनियरिंग था, चालीस परसेंट टूटा है बीते कुछ दिनों में। अगर मैं अभी थोड़ी देर में ही देखूँ तो पांच परसेंट रिकवर कर गया है। तो सामने स्क्रीन पे चल रहा है आपके साथ मूवमेंट, बट कुछ कर नहीं सकते हैं इस समय, वेट करने की राय है, वही बेटर लग रहा है मेरे को। आगे मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूं तो क्या यहाँ पे खरीदारी की जा सकती है एचडीएफसी में, ये सवाल है। देखिए डेफिनेटली लेके बैठ जाओ, लेकिन आप सोचो कि मैं आज ले लूं कल चल जाए, नहीं भाई साहब, ये सोच से पैसा बनेगा ही नहीं। आपको यही सोचना होगा मैं आज लगा रहा हूं, दो साल तक मेरे को पैसे की जरूरत नहीं है, मार्केट में मैं उठा पटक देख लूंगा, स्टॉक मेरा ज्यादा मूव करेगा नहीं, हाथी है, बैठा रहूंगा, गिरेगा दस लोग नेगेटिव बोलेंगे मेरे को फर्क नहीं पड़ता, दस लोग पॉजिटिव बोलेंगे मेरे को फर्क नहीं पड़ता, मैं बैठा रहूंगा। तो आप पैसा लगाइए। अदरवाइज आप आज की तेजी को देखकर कल के लिए प्ले कर रहे हो तो मैं नहीं कहूंगा। हाँ, कल बन जाए पैसा वेल एंड गुड, नहीं बनेगा तो मैं परेशान नहीं होऊंगा, डिप्रेशन में नहीं जाऊंगा, हर सेकंड भाव को नहीं देखूंगा, ये सारे मेरे अपने क्राइटेरिया हैं, तभी मैं स्टॉक को खरीदूंगा। और अगर मैं जितना भी पैसा लगाना चाह रहा हूं उसका थर्टी परसेंट मैं आईसीआईसीआई बैंक में पुट करूंगा, ये भी आप कर सकते हो। एसबीआई को लेकर काफी लोग परेशान हैं कि भाई कल एसबीआई में क्या हुआ है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। हाँ वो नेगेटिव है बट इतना कुछ खास नेगेटिव नहीं है, इसलिए मैंने आप सभी के साथ कहा भी था कि कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आपके पास शेयर है तो होल्ड कीजिए। डेढ़ परसेंट नीचे है बैंक निफ्टी, आप कहोगे ऊपर है, कोई नहीं यार, एक डेढ़ परसेंट का क्या बड़ी बात है, स्टॉक साढ़े सात सौ खड़ा है आपके लिए, ये हजार भी होगा, आप देखते रहो कुछ समय में। आप एसबीआई को भी एक कंसीडर कर सकते हो, सेवन हंड्रेड सेवन ट्वेंटी के आसपास मिले तो बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी के हिसाब से। अच्छा, कुछ अपडेट और देनी है स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन के बारे में। तो स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन आपके लिए बहुत सारा चल रहा है आज, न्यूज बहुत सारे स्टॉक्स के लिए है। एक स्टॉक है जो सत्रह परसेंट क्रैश हो गया है, स्टॉक का नाम है पैसालो डिजिटल। इसके लिए हाई कोर्ट से बड़ी खबर आ रही है और कंपनी खंडन कर रही है। कंपनी कह रही है नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, गलत खबर है, लेकिन शेयर का प्राइस रिकवर नहीं करा है अभी तक, ये अब सबसे बड़ी बात है। बाकी बहुत सारी कंपनीज को ऑर्डर्स मिलते हुए दिख रहे हैं। तो दिन के दौरान आज मैं आप सभी के साथ बहुत कुछ स्पेशल शेयर करने वाला हूं। सारे स्टॉक्स की खबर तो मैं आप सभी के साथ कंटिन्यू शेयर करता ही हूं, वो तो करूंगा ही करूंगा। साथ ही साथ अगर आप नोटिस कर पा रहे हैं तो बीएसई के स्टॉक में एक शार्प कट देखने को मिला है। तो बीएसई के इन्वेस्टर्स डेफिनेटली सोच रहे होंगे क्या हुआ भाई साहब हमारे शेयर में। तो अगर आप ये कट देखें तो इस कट में वॉल्यूम्स हैवी हैं और जिस जिस समय ये कट आया है ऊपर से अराउंड अराउंड 2170 से 2070 का भाव सौ रुपए वन साइड टूटा। उसी बीच एनएससी की तरफ से एक खबर आई थी जहां पे ये डेरिवेटिव ट्रांजैक्शन के चार्जेस एक परसेंट तक कम करने वाले हैं। तो अब इससे कितना इंपैक्ट बीएसई को पड़ेगा और कितना एनएससी को पड़ेगा और बीएसई का शेयर क्यों गिर रहा है, ये सारी चीजें मैं आप सभी के साथ दिन के दौरान डेफिनेटली शेयर करूंगा। तो अभी के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.